आइए देखिए, सुनिए और समझिए Adhyatma विज्ञान, नई दृष्टि, नई खोज। आध्यात्म विज्ञानी अहमदाबाद के स्वामी श्री कमलेशानंद जी के साथ।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं।
भाई और बहनों, श्रोतागण, दर्शकगण, मातृशक्ति को नमन। स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, सत्कार है। आप सभी की तरफ से परम ध्यानी, परम ज्ञानी, अनुभवी और कुदरत कुदरत की रचना और कुदरत के कानून को बताने वाले, सनातन सत्य को बताने वाले, सार्वभौम सत्य को बताने वाले, सनातन सत्य को बताने वाले, यूनिवर्सल ट्रुथ को बताने वाले स्वामी श्री कमलेशानंद जी आज हमारे बीच में स्टूडियो में विराजमान हैं और हमें सत्संग करा रही है। सत्संग आप तक बराबर निर्बाध गति से पहुंच रही है और इस सत्संग के अंदर हमने बहुत कुछ पाया है। तो स्वामी जी का आप सभी की तरफ से हम हार्दिक अभिनंदन करते हैं, सत्कार है और नमन है, प्रणाम है। स्वामी जी, भारतीय संस्कृति में परोपकार की बहुत बात चली है और चार ऋण की भी बात चली है, देव ऋण, पितृ ऋण, गुरु ऋण और समाज ऋण की भी बात चली है। और ऐसा बताते हैं कि व्यक्ति को ये जन्म समाप्त होने के पहले पहले ये चारों तरीके से अपने अपने हिसाब से ऋण चुका देना चाहिए, ये ऋण साथ में लेकर के नहीं जाना चाहिए। यानी सेवा का बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है हमारी भारतीय संस्कृति में, जो कि ऋण उतारने के रूप में किया गया है। तो कृपया Adhyatma विज्ञान के रिलेटिव व्यू पॉइंट से ये बताइए कि ये चार तरह के ऋण क्या है और इन ऋण को कैसे उतारा जाता है और क्यों उतारना चाहिए और उतारने के लिए क्या विधि अपनाई जानी चाहिए। कृपया थोड़ा खोल करके इस रिलेटिव सत्य को भी बताइए।
धन्यवाद प्रश्न के लिए। जिस प्रकार से हमारे समाज के अंदर हमारे ऋषि मुनियों के द्वारा, हमारे ब्राह्मणों के द्वारा, भूदेवों के द्वारा जो कुछ भी एक परंपरा बनाई गई कि आज एक इंसान होने के नाते कितना सारा ऋण आपको है। सबसे पहले बताया देव ऋण। अभी आप देखो, देव का मतलब क्या है? देव कोई व्यक्ति नहीं है।
देव का मतलब होता है कुदरत। आपने उसको व्यक्ति के रूप में लिया, ले लिया। आप कहते हैं भगवान का ऋण, भगवान का ऋण क्या होता है? क्या भगवान को कुछ चाहिए? जब हम इसको बस मांगते हैं तो देने की तो बात है नहीं। कुदरत का ऋण, जिसने हमें जन्म दिया, जीवन और मृत्यु और सभी अवस्था हमको देंगे, वो सबसे पहला कुदरत का ऋण है। हमारा जन्म ही उससे हुआ है। और कुदरत के लिए आज हम भारतीय संस्कृति वैसे भी सूर्य को नमस्कार करना, चंद्र को, चंद्र का दर्श, चंद्रमा का दर्शन करना, नदियों को माता मानना, पीपल के पेड़ को पूजा करना, पहाड़ों को देवता मानना, समुंदर के पास से धीर गंभीरता की दृष्टि से देखना, जंगलों की वैल्यू समझना, जहाँ हजारों लोग जीव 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 रहते हैं, धरती की भी वैल्यू करना, सभी चीज़ों की वैल्यू करना, ये सबसे पहले कुदरत का ऋण है। ये नहीं है तो हम नहीं है। ये हवा पानी खुराक देने वाला, पानी को, पानी को अपने अग्नि से बाष्पीभवन करके भाप बनाएंगे, बारिश गिराएंगे, वो सूर्य को भी नमन। और रात को सोते समय शीतलता चाहिए, शांति चाहिए, ठंडक चाहिए, वो चंद्र को भी नमन। जीवन जीवन जीने के लिए हवा चाहिए, पानी चाहिए, वनस्पति चाहिए, उनको भी नमन। जीवन जी-, धरती पर जीने के लिए धरती चाहिए, इनको भी नमन। हर चीज हमको शिक्षा देती है। तो ये तो कुदरत का है, इसलिए सबसे पहले कुदरत को नमन। ये पंच महाभूत भी तो कुदरत का है, सबसे पहले कुदरत को नमन। दूसरा, जन्म देने वाले माँ बाप को नमन, जिन्होंने इस धरती पर हमको पैदा किया, हमारा अस्तित्व का वो बड़े निमित्त बने। और जो कुछ भी बचपन में हमको लालन पालन करके बड़ा बनाया, खाना पीना खिलाया, चलना बोलना लिखना पढ़ना सिखाया, जब जब भी कोई तकलीफ आती है तो माँ बाप का आशीर्वाद, ब्लेसिंग, मार्गदर्शन दिया, ऐसे माँ बाप को हमारा दूसरा ऋण होता है।
तीसरा ऋण होता है गुरु का। वो दो प्रकार के गुरु है, एक शिक्षा के गुरु है और एक धार्मिक गुरु है। दोनों को नमन। शिक्षा के गुरु वो व्यवहार में काम करता है, पढ़ाई होने के बाद हम जॉब कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, तो वो भी गुरु को नमन। और जो धार्मिक गुरु है, जो हमको संस्कार बनाए रखता है, हमको संयमित रखता है, हमका हमारा चारित्र निखारता है, हमको मानवता सिखाता है, हमको भगवान के लक्ष्य में रख के हमको पापों से दूर रखना चाहते हैं या तो पापों का प्रायश्चित करवाना चाहते हैं, ऐसे गुरु को भी हमारा नमन। और चौथा कौन है? पहला हुआ कुदरत, दूसरा हुआ माँ बाप, तीसरा हुआ गुरु, चौथा समाज।
समाज,
ये समाज शब्द जो बताया है, मैं यहाँ राष्ट्र ऐड कर देता हूँ, राष्ट्र जिसमें समाज का हिस्सा भी आ गया। आज भारतवर्ष के अंदर हमारे सेंट्रल जो गवर्नमेंट आती है वो पूरे भारतवर्ष में रोड बनाते हैं, वो पूरे भारतवर्ष में ट्रेन का पाटा लगाते हैं, वो पूरे भारतवर्ष में एयरपोर्ट बनाते हैं। गवर्नमेंट बहुत बड़ी धार्मिक स्कूल और कॉलेज इंस्टीट्यूट भी बनाती है, हॉस्पिटलें भी बनाती है, बड़े बड़े इंडस्ट्रीज़ का भी स्थापना करती है ताकि आम लोग उसको नहीं बना सकते, तो इतना बड़ा इंडस्ट्री करेंगे तो वहाँ पाँच दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपया का लोगों को रोजी मिलेगी। इंफ्रास्ट्रक्चर, पानी घर पे देना, इलेक्ट्रिक देना, इंटरनेट इंटरनेट सैटेलाइट, वो स्टेट वाले का काम नहीं है, समाज का काम नहीं है, राष्ट्र का काम है। हमको सिक्योरिटी देना राष्ट्र का काम है। उसमें से निचले हिस्से में अपना state level, city level, town level, village level और वहाँ का जो वातावरण है वो भी हमको सहायक है। मगर ब्रॉड विजन से आप नेशनल कहोगे, छोटे से बड़े तबके तक सब हमारे लिए सहायक है। तो उनको भी नमन, तो उनके लिए भी हमारी जिम्मेदारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले धरती को नमन, सबसे पहले कुदरत को नमन। क्यों? कुदरत के बिना हमारा अस्तित्व है ही नहीं। आखिर हम कुदरत को क्या दे सकते हैं जब सब कुछ ही तो कुदरत का है।
हम कुदरत को कुछ दे नहीं सकते हैं, मैं मान सकता हूँ, मगर कुदरत की वैल्यू करना और करवाना ये भी तो हमारा कर्तव्य है, जिसके बिना हमारा अस्तित्व ही नहीं है, जिसके बिना हमारा जीवन ही संभव नहीं है। इसकी वैल्यू नहीं समझना ये बात ठीक नहीं है। तो इसीलिए हमको खुद को करना है और परिवार को भी, समाज को भी, राष्ट्र को भी उसकी वैल्यू बताना है कि उनके आधार से हमारा जीवन का अस्तित्व है। और इसीलिए जब इंसान मर जाता है भारतीय संस्कृति में तो उनकी अस्थि नदियों में बहा दिया जाता है, क्योंकि वो कुदरत की है और कुदरत के पास ही रहेगी। तो एक हमारा संस्कार है, हम नदी को माता मानते हैं और वो अस्थि नदी में बहा दिया तो समझ ला माता के चरणों में हमारी अस्थि चली गई। एक भावनात्मक बातें हैं, मगर होना चाहिए, उनके वैल्यू होना चाहिए। दूसरी बात आती है माँ बाप की। जो माँ बाप हमको, वो भी हमारे बड़े बड़े गुरु हैं, जो हमको शिक्षा देते हैं, जन्म देते हैं, लालन पालन करते हैं, शिक्षा देते हैं, हमको ट्रेन करते हैं बेसिकली, फंडामेंटली, और दिन रात हमारी चिंता करते हैं। खेलते समय, पढ़ाई करते समय, खाते समय, सोते समय, हर समय हमारी वो चिंता करते हैं कि मेरा बच्चा या बच्ची महान बने, महान बने, महान बने, होती है। तो दूसरा रिस्पेक्ट माँ बाप को देना है, और हमको रिस्पेक्ट का मतलब होता है उनका सर ऊंचा रखना है, कभी वो हमारे कार्य से वो उनका सर नीचा नहीं गिरना नहीं चाहिए। और जब भी ज़रूरत है हम उसको सेवा, हम, हम, हम उनकी सेवा करेंगे, ये भी लक्ष्य हमारा होना चाहिए। ये दूसरा गुरु है। तीसरे गुरु है शिक्षा और धार्मिक। शिक्षा में तो हम पैसा दे के पढ़ाई करते हैं तो हम वैसे ऋण अदा कर देते हैं स्थूल रूप से, मगर पैसा दे के पढ़ाई करना है तो एक छोटी बात है। तो शिक्षा की वो कीमत नहीं होती है, क्योंकि शिक्षक को परिवार चलाना है तो इनको पगार देना है, तो इसीलिए आप फीस देते हैं, मगर शिक्षा की कोई वैल्यू नहीं होती है। तो हमको जब भी मालूम होता है कि हमारे स्कूल कॉलेज के जो टीचर है उसमें किसी को दिक्कत है और मैं कैपेबल हूँ अपने फील्ड में, तो हो सके जानकारी प्राप्त करके हेल्प करने का प्रयास करना चाहिए। ये भी तो हमारे गुरु है जो हमको यहाँ तक लाने में उनका सहयोग है। दूसरा गुरु है धर्मगुरु, जिन्होंने हमको संस्कार दिया, जीवन जीने का तरीका दिया, जीवन जीने की सोच दिया, पाप और पुण्य की वैल्यू बताई।
अच्छे काम क्यों किया, क्यों करना चाहिए, कैसे किया जाता है, वो बताते हैं हमको। हमारे मन को वो शांत रखता है, पापों के प्रायश्चित की बात करता है और परमात्मा के पास शक्ति मांगने की भी वो बात करते हैं। और इसीलिए गुरु भी हमारे लिए रिस्पेक्टेड है और हमको गुरु का भी इज्जत करना चाहिए, हो सके इतना हेल्प करना चाहिए ऐसे ही कार्यों के लिए। ये चौथी बात, तीस, तीसरी बात है। और चौथा है समाज, राष्ट्र। देखो, पूरा राष्ट्र जो है व्यक्तियों से बना है और राष्ट्र के अंदर हर व्यक्तियों की अपनी अपनी एक वैल्यू होती है। इसमें हम भी एक हिस्सा है, छोटा सा। आज हम क्या करते हैं, राष्ट्र के पास, सरकार के पास, समाज के पास मांगते हैं कि आप हमको हेल्प क्यों नहीं करते हैं। तब राष्ट्र कहता है ये राष्ट्र आप, आपके लिए बना है और जो जो कुछ भी हुआ है राष्ट्र के लेवल पे, उसी से आपका अभी ये सुविधा है। तो आप ये देखो, इतनी सारी सुविधा जो आपको बाय प्रोडक्ट में मिल गई है, इसके लिए आप राष्ट्र के लिए और क्या कर सकते हो। आपकी क्षमता कहो, एबिलिटी कहो, आपकी, आपकी लक्ष्मी कहो, आपका ज्ञान कहो, आपकी सेवा कहो, कैसे भी करके मैं राष्ट्र को, समाज को कैसे हेल्प कर सकता हूँ, ताकि एक राष्ट्र के एक व्यक्ति के नाते, मैं इस देश का नागरिक होने के नाते मैं देश के लिए कुछ कर सकूँ। ये मत समझो कि आपका काम छोटा है। दुनिया में कोई भी काम छोटा नहीं होता है, इतना ज़रूर ध्यान रखो। ये श्वास लेने का काम भी छोटा नहीं है। अगर बंद हो गया तब मालूम होगा कि श्वास लेने की वैल्यू क्या है। दुनिया में कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता है। लोगों की सोच छोटी बड़ी हो सकती है, काम तो काम ही होता है और सभी काम की अपनी जगह पे वैल्यू होती है। एक झाड़ू वाले की भी वैल्यू होती है, एक संडास बाथरूम साफ करने वाले की वैल्यू होती है, एक कचरा पुता साफ करने वाले की वैल्यू होती है, एक रसोई वाले करने वाले की वैल्यू होती है, एक पढ़ाने वाले की वैल्यू होती है। सबकी अपनी अपनी वैल्यू होती है और सभी से समाज और हमारा जीवन उज्जवल है। यानी किसी की वैल्यू कम करोगे, ये हमारी दृष्टि की ही कमजोरी होगी। तो मैं समझता हूँ जिस प्रकार से मैंने चार गुरुओं को बताया और चार गुरुओं की जो वैल्यू बताई, इसमें से हमको हम, हम भी जो कुछ भी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, ताकि हम समाज के अंदर कुछ दे सकें, इतना हम साबित कर सके। ये नहीं साबित कर सके हमने समाज ने क्या दिया। जब पैदा होते यहाँ तक आए वो समाज ने ही तो दिया है।
ये नहीं होता तो हम कुछ नहीं कर सकते। हम आज कहते हैं कि हमने पढ़ाई किया, इतने डॉक्टर बने, चार्टर अकाउंटेंट बने, इंजीनियर बने, लॉयर बने, फिर हमने इतना पैसा कमाया मेहनत करके। बात सही है, मगर ये मत भूलो कि पैदा होते ही school, college, universities, food, water, electricity, transportation, ये सब कुछ समाज ने ही दिया है, ये मत भूलो। किताब भी समाज ने ही दिया है और रिलेटेड फैसिलिटीज समाज ने ही दिया है। कपड़े वाले ने कपड़े दिया, खाने वाले ने खाने दिया, वनस्पति वाले ने वनस्पति दिया, फर्नीचर वाले ने फर्नीचर दिया, जिसके पास था वो सबको बांटा। और आज हमारा जीवन सभी प्रकार की सुविधा से युक्त है क्योंकि समाज के लोगों ने उसको बांटा है। हो सकता है कॉमर्शियल पर्पस के बांटा होगा, मगर ये गलत नहीं है, सुविधा तो है ना। तो सभी सुविधाओं को सहाय के बाद आप यहाँ पहुँचे हैं, तो आपका भी फर्ज है कि समाज के, समाज के लिए कुछ न कुछ करें आपके लेवल के मुताबिक। यही मेरी आप सबको शुभकामना है। जय सच्चिदानंद।
स्वामी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जो मैंने प्रश्न किया था, देव ऋण, गुरु ऋण, पितृ ऋण और समाज ऋण, उसका आपने अध्यात्म विज्ञान के रिलेटिव पक्ष से और बीच बीच के अंदर रियल पक्ष भी जोड़ा है, तो बहुत ही सुंदर ढंग से बताया कि देव मीन्स सृष्टि, देव मीन्स कुदरत, और कुदरत जो है छह द्रव्यों का समवाय है। अगर हम इन छह द्रव्यों का एक्सप्लोइटेशन नहीं करें, इनका दोहन नहीं करें, ये हमारी कुदरत की सबसे बड़ी सेवा है कि हमें जितनी आवश्यकता हो उतना पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, पंचभूतों का उपयोग करें, और जितनी आवश्यकता हो उतना जो है हम उपयोग नहीं करके अतिरिक्त एक्सप्लोइटेशन करें। पृथ्वी को गहरा खोदें, पानी को जो है रंग वगैरह डाल के पॉल्यूट करें, और चिमनियों के द्वारा वायु को पॉल्यूट करें, और अग्नि को हम पॉल्यूट करें, और आकाश को हम गंदा करें कार्बन डाइऑक्साइड या वग फैला करके, तो ये हम उनको अनपॉल्यूटेड रख करके बहुत बड़ी सेवा कर सकते हैं। और आपने गुरु का ऋण बताया, गुरु की परिभाषा करें, गु का मतलब होता अंधकार, रू का मतलब होता दूर करने वाला। गुरु वह व्यक्ति होता है, चाहे रिलेटिव शिक्षक हो, चाहे रियल में आपके जैसा ज्ञानी पुरुष हो या आचार्य कोई भगवान कोई भी हो, तो वह गुरु अंधकार को दूर करता है। गुरु की सेवा, हम गुरु के दिए हुए ज्ञान, आपके दिए हुए ज्ञान को, आध्यात्मिक विज्ञान को जन जन तक, लोक कल्याण तक पहुंचाओ, जो आपका मिशन है कि स्पिरिचुअल साइंटिस्ट बनाना, ये आप जैसे गुरु की बहुत बड़ी सेवा हो सकती है। और पितृण माता पिता को चित्त समाधि पहुंचा करके उनको Adhyatma विज्ञान बता करके मुक्ति की ओर ले जाना और उनकी जितनी मन वचन काया की जो शारीरिक आवश्यकता है उनकी समय समय पर पूर्ति करके पितृ ऋण उतार सकते हैं। समाज का ऋण जो है, हम तन की सेवा, मन की सेवा, धन की सेवा, जो भी हमारे पास साधन है वो निःशुल्क रूप से बिना पैसा लिए हुए हम लोगों को अपनी अपनी योग्यता मुफ्त के अंदर बांटें तो ये बहुत बड़ी सेवा हो सकती है। तो इसके साथ साथ में आपने जो सत्य का भी किया तो बहुत संतुलन किया। स्वामी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका अभिनंदन सत्कार। स्वामी जी जितना समय बचा हुआ है तो एक मैं हल्का फुल्का प्रश्न और कर लेता हूं कि नर और मादा, इससे ये सृष्टि चलती है। नर और मादा ना हो तो सृष्टि नहीं चले। स्त्री पुरुष को इस गाड़ी के दो पहिए करते हैं। अगर हमारी बाइक है, टू व्हीलर है, एक पहिया पंचर हो जावे तो गाड़ी को घसीटना कितना कठिन होता हम जानते हैं। तो ये नर और मादा दोनों आवश्यक है। और ये अगर 50-50 का रेशियो रहे इस जो है कुदरत के अंदर तो कोई समस्या ही नहीं है। चाहे पशु में हो, पक्षियों में हो, इंसान में हो, सभी में हो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन मानव इतना लोभी, इतना इगोस्टिक हो गया है कि ये रेशियो बिगड़ रहा है, क्योंकि भ्रूण हत्या हो रही है। जब व्यक्ति को, औरत को खास तौर से इसके अंदर जो मादा का का ज़्यादा रोल है, ज़्यादा जिम्मेवारी है, मनुष्य इसमें कम इंटरफियर करते हैं कि भीतर ही जो है उस भ्रूण अगर लड़की है तो मार दिया जाता है, निकाल दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है। रेशियो आज 50-50 से घट के 50 से 48-45 तक पहुंच गया है। तो बहुत बड़ा समाज के अंदर एक बिखराव हो रहा है और हो सकता है इधर और गिरे तो अनैतिकता पैदा होगी। तो मैं क्या कहना चाहता हूँ, इस भ्रूण हत्या को रोकने के लिए रिलेटिव और रियल इसके अंदर दोनों ही पक्षों को आप रख करके, क्योंकि ये चेतना को मार रहे हैं। व्यक्ति को चेतना मरती नहीं है, लेकिन जो मरने वाला है जीव उसमें तो चेतना है, पता नहीं वो कितना विकास करेगा, जिंदा रहता है तो। तो कृपया रियल और रिलेटिव दोनों व्यू से जो है भ्रूण हत्या पे प्रकाश डाल के बर्निंग इश्यू है ये, इसका सॉल्यूशन आप थोड़ा दीजिए आध्यात्मिक ज्ञान की दृष्टि से।
प्रश्न के लिए धन्यवाद। भ्रूण हत्या आज के समाज का बर्निंग क्वेश्चन, क्या यह सही है, क्या यह गलत है, क्या होना चाहिए, क्या उनसे लाभ है, नुकसान है?
देखो, हर रिलेटिव सत्य का दो पक्ष होता है, फायदा भी और नुकसान भी। और इसीलिए वन वे बोलेंगे कि हम फायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा, ऐसा तो नहीं बोल सकते हैं। कई सारे व्यक्तियों को जो एक बार गलत काम कर चुके हैं, इसको छुपाने के लिए भ्रूण हत्या उनके लिए जीवन मरण का प्रश्न होता है। और कई लोगों को अपने जीवन में जैसे जैसे ये परिस्थिति आती है तो एक शौक के लिए करते हैं, तो वो ठीक नहीं है। एक जिंदे व्यक्तियों को पंच पंच पंचभूतों वाला या तो पांच इंद्रियों वाला, फाइव सेंस वाला जीव को आप उगते ही मार देते हैं। सोचो आपको भी ऐसा हुआ होता तो, तो नहीं करना चाहिए। हम ये मानते हैं कि ये सब की जड़ क्या है। अभी ये मैंने प्लस और माइनस पर बताया, बहुत सारा है, मगर समय की मर्यादा के आधार से लंबा नहीं बताऊंगा। मगर आपको सबको ये बताना चाहता हूँ, ये दोनों की जड़ क्या है, आखिर भ्रूण हत्या करनी क्यों पड़ती है। इसके पीछे हमारे समाज में विषय वासना जो भड़की हुई है, लोगों के अंदर सेक्स की भूख जगी है और इसीलिए आसानी से गलत काम कर देते हैं आनंद के लिए। होने के बाद मालूम होता है कि तो बहुत जिम्मेदारी बढ़ गई, परिवार के अंदर, समाज के अंदर जिम्मेदारी बढ़ गई। फिर इसको छुपाने के लिए ऐसे गलत काम करने पड़ते हैं। इज्जत बताने के, बचाने के लिए मारना भी पड़ता है और आनंद प्रमोद के लिए भी मारना पड़ेगा, क्योंकि तो बच्चा होगा तो फिर इसको बड़ा करना पड़ेगा। इट्स अ फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये कौन करेगा, हमने तो आनंद ले लिया, खत्म हो गया, अब इसको मार दो। मगर दोनों के पीछे है विषय वासना। तो विषय वासना की जो भूख है हमारे दिमाग में से मिटनी चाहिए। मैं ये नहीं कहता हूं कि बच्चा नहीं होना चाहिए, बच्चे नहीं होने चाहिए, होना चाहिए, मगर हमारी शक्ति जो है, वीर्य शक्ति, इसकी इकोनॉमी की भी इतनी ही जरूरत है जितनी पैसे की जरूरत है। जैसे हम पैसे की इकोनॉमी करके अपना भविष्य को उज्जवल बना सकते हैं, ऐसे वीर्य की इकोनॉमी करके हम अपने मन वचन काया को उत्तम बना सकते हैं, जो परिवार में, जो समाज में, जो राष्ट्र के लिए काम कर सकता है।
एक आदर्श के रूप में काम कर सकता है। तो मैं समझता हूँ कि ये बातों को हमको बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा, विस्तार से समझना पड़ेगा। अभी तो समय की मर्यादा के अधीन मैंने इस भ्रूण हत्या के बारे में प्लस और माइनस पर बताया, उसका रूट क्या है वो भी बताया। और अगर आप वीर्य की इकोनॉमी करते हैं तो आप कितना महान बन सकते हैं परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए, वो भी मैंने बताया। विस्तार से आगे आगे सब बातें बताई जाएगी, आपकी ही भावनाओं के मुताबिक, आपकी ही अपेक्षाओं के मुताबिक, आपके ही प्रश्नों के माध्यम से। आइए हम सब अपना जीवन धन्य बनाएं, मंगलमय बनाएं, उज्जवल बनाएं। यही मेरी आप सबको शुभकामना।
स्वामी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भ्रूण हत्या को आपने अनैतिक माना है, लेकिन नैतिक अनैतिकता के साथ आपने बताया ऐसा कारण है विषय वासना, इससे हुए जुड़ा हुआ। और हमारे समाज के अंदर एक जो बुराई है, इससे जुड़ी हुई चीज़ें, दहेज वगैरह, इकोनॉमी, वो आगे चल कर के आती, ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। लेकिन कुल मिला के समाज के संतुलन के लिए हमें इसको एक बुराई के रूप में मानना पड़ेगा। और आपने कहा विषय वासना कभी लिमिट हो जाए, स्वदार संतोष होना चाहिए। ये पर स्त्री गमन पर पुरुष गमन है, ये भी आजकल बहुत चल रहा है। इससे वीर्य क्षय होता है। वीर्य को रोक करके हम अपना ओज बना सकते हैं। जब ओज बढ़ता है तो हमारा जो है ये मन वचन काया और पुष्ट होते हैं, और, और पुष्ट होते हैं तो अभी हमारा बहुत बड़ा कहना चाहिए जो ओज और हमारा जो है जो, जो हमारा वर्चस्व बढ़ता है। स्वामी जी इन सब प्रश्नों को अध्यात्म विज्ञान की दृष्टि और पंचेंद्रिय जीव को मारा जा रही बहुत बड़ी हिंसा है, उसका परिणाम तो भुगतना पड़ेगा कर्म की दृष्टि से। तो ये भी आपने कारण बताया, तो इन सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से समाहित किया। आपके प्रति बहुत बहुत कृतज्ञता, धन्यवाद, नमन, जय सच्चिदानंद।
जय सच्चिदानंद।
आइए देखिए, सुनिए और समझिए Adhyatma विज्ञान, नई दृष्टि नई खोज। आध्यात्म विज्ञानी अहमदाबाद के स्वामी श्री कमलेशानंद जी के साथ।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं।